बिहार चुनाव से पहले एनडीए में घमासान छिड़ा हुआ है। जेडीयू और BJP तो एक सुर में सुर मिला रहे हैं, लेकिन LJP अलग राग अलाप रहा है। Chirag Paswan लगातार ऐसे बयान दे रहे हैं जिससे बगावत के संकेत मिल रहे हैं। आज भी उन्होंने सीएम Nitish Kumar को लेकर ऐसी बात बोल दी जिससे साफ जाहिर हो गया है कि भले ही BJP हाथ मिलाने का दावा कर रही है, लेकिन दिल नहीं मिल रहे हैं।
BJP अध्यक्ष जेपी नड्डा ने ऐलान तो कर दिया कि एनडीए गठबंधन साथ चुनाव लड़ेगा, कोई कहीं नहीं जाएगा। BJP, जेडीयू और LJP सब एक हैं, लेकिन क्या उनके दावा करने से वाकई चिराग एनडीए को रोशन करने के लिए राजी हो गए? यह सवाल इसीलिए क्योंकि उनके तल्ख तेवर अब भी बरकरार हैं। उन्होंने इशारों इशारों में Nitish Kumar पर तंज कसते हुए कहा कि मैं भाजपा द्वारा चुने गए किसी भी टॉम, डिक या हैरी से सहमत हूं, लेकिन जनता से जुड़ी समस्याएं पूरी होनी चाहिए। उन्होंने कहा, मैं Nitish Kumar के साथ संकल्पों की प्रतिबद्धता पर काम करने को तैयार नहीं हूं, जिसे कि 2015 के चुनाव से पहले घोषित किया गया था। सहयोगी दलों को एक सामान्य न्यूनतम कार्यक्रम पर सहमत होने की आवश्यकता है, जिसमें उनका Bihar first and Bihari first अभियान भी शामिल है। Chirag Paswan के बयान से साफ है कि वो अब भी पूरी तरह से Nitish Kumar से सहमत नहीं है। यही वजह है कि वो खुलकर एनडीए का साथ देने का ऐलान नहीं कर पा रहे हैं। लोक जनशक्ति पार्टी के अध्यक्ष Chirag Paswan ने 16 सितंबर को पार्टी के सभी सांसदों की बैठक बुलाई है। पार्टी के सूत्रों ने बताया कि बैठक में पार्टी की बिहार इकाई के प्रस्ताव पर भी विचार किया जाएगा कि उसे दो सदस्यीय राज्य विधानसभा के चुनाव में 143 सीटों पर चुनाव लड़ना चाहिए। Chirag Paswan पहले भी कह चुके हैं कि LJP सम्मानजनक सीटों पर लड़ेगी। इसी मांग के साथ उन्होंने बगावत छेड़ रखी है। वो खुलकर Nitish Kumar पर बरस रहे हैं। वहीं केंद्र में गठबंधन होने से BJP पर नरमी दिखा रहे हैं। कहा जा रहा है कि वो जेडीयू का साथ छोड़कर केंद्र में BJP का साथ बरकरार रख सकती है। अब तो रामविलास पासवान भी कह चुके हैं कि वो हर फैसले में अपने बेटे के साथ हैं। ऐसे में देखना होगा कि क्या चिराग एनडीए के साथ बने रहेंगे या नहीं। DBLIVE ki report.